ही है जाय क्या ही दिन है आज उपर से चश्मे, इतने महंगे छोड़ो यार अच्छा वैसे एक बात बताओ ये महंगे और ब्रंडिट चश्मे पहनने से क्या इंसान ब्रहमेत होता तर मतलब वैसे तो मुझे लाइफ में आज तक कुछ भी परफेक्ट नहीं लेगा लेकिन महिंद्रा ओजा को देखने के बाद मुझे आज तक ऐसा लगता है कि मैं ब्रहमे हूँ मतलब ब्रहमान की सर्फ शक्ती से बना महिंद्रा ओजा ये है खेती का भवेश है जो खेती और किसानों दोनों के लिए एकदम परफेक्ट है और सबसे बेस्ट पार जो मैं इसका लगा वो है इसका डीजल मॉनिटरिंग मतलब क्या ही फीचर है पहले तो मुझे लगा बस ऐसा ही कोई बड़ा सा नाम रख दिया होगा लेकिन भाई साब जब हम इसको देखे तो हमारे आग के गोले एकदम खुले के खुले रह गए मतलब डाउन टाउन में फ्यूल को कोई छूब ही ना पाए और साथ ही साथ में इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर से जोड़ा हुआ और सेफटी की तो क्या ही बात करे GPS तो सुना था ना आपने हमने भी सुना था लेकिन इसमें तो जियो फैंसिंग का भी ऑप्शन है जो आपके ट्रेक्टर के काम को रखे एकदम कंट्रोल में ना एक कदम इधर और ना एक कदम उधर और GPS से आप ट्रेक्टर की लोकेशन भी ट्रैक कर सकते हैं वो अपनी लगजरी कार्स की तरह जी हाँ अब यह कह रहे थे कि खेती में सरलता होगी अब हम जो है वो बिना देखे मानने वाले तो है नहीं तो हम जाके देखे तो हमें पता लगा कि इसमें तो फेंडर स्विच का भी ऑप्शन है जिससे बटन दबाते ही इंप्लिमेंट चेंज हो सकता है अराम से लिफ्ट करो, लो करो, लिफ्ट करो, लो करो जैसा चाहें वैसा करो अब आप बताईए भाई साब जब इतने सारे फीचर्स मिलेंगे महिंद्रा ओजा में तो ब्रहम तो हो गई ना और E-PTO से तो काम में परफेक्शन कोई छूट ही ना पाए मतला, आटोमेटिक PTO से इंगेज करो और डिसेंगेज करो और एलेक्ट्रिक वैट PTO से हो एकदम संचोत और स्मूथ ऑपरेशन जिससे खेती की प्रकरिया हो एकदम टेंशन फ्री सच कहूं तो पहले मुझे भरोसा नहीं था लेकिन जब मैंने खुद अपनी आँखों से देखा तब मुझे पता चला कि महिंद्रा ट्रेक्टर से एक अजूबा है और महिंद्रा ओजा यह तो खुद में एक अजूबा है जो पता नहीं किस मिट्टी से पना है अरे हमारा मतलब है कि हर मिट्टी के लिए पना है आए पर देखो आए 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 आए